ओम नमः शिवाय। आप सभी भक्तों को सावन की ढेर सारी शुभकामनाएँ। भगवान शिव की जटा से बहने वाली गंगा सर्वप्रिय है, महादेव को अत्यंत प्रिय है और यही गंगा जल जो भगवान शिव पर चढ़ाया जाता है वो मनुष्य ग्रहण कर लेता है तो उसकी कुंडली के वारे न्यारे हो जाते हैं, उसके सारे ग्रह दोष खत्म हो जाते हैं। शिवलिंग पे चढ़ा हुआ जल शुद्ध हो जाता है, पवित्र हो जाता है। शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि जब किसान शिवलिंग पे चढ़ा हुआ जल अपने अनाज या खेती में डाल देता है तो वो अनाज जब जब उगेगा तब तक कभी खराब नहीं होगा। महादेव की कृपा से फसल खाने वाला व्यक्ति कभी बीमार नहीं पड़ता। जिस खेत में शिवलिंग पर चढ़ा हुआ जल छिड़का जाए तो वो अनाज कभी ख़त्म नहीं होता, कभी ख़राब नहीं होता है। ऐसी भूमि पे जो फसल उगती है वो साक्षात महादेव का स्वागत करती है। भगवान शिव प्रसन्न होते हैं। पहली फसल माता अन्नपूर्णा और भगवान शिव को जरूर चढ़ाएँ। अन्न धन में कोई कमी नहीं होती है, बल्कि अनाज और बढ़ता जाता है। शिवलिंग के ऊपर चढ़ा हुआ जल पीने से आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसी घटना घटित होगी जो इसका आप अनुमान भी नहीं लगा सकते हो। आप यह जानना चाहते हैं कि शिवलिंग के ऊपर चढ़ा हुआ जल पीने से क्या होता है तो आप ये वीडियो पूरी देखें। शिवलिंग में किस प्रकार से जल चढ़ाया जाए और किस तरीके से इसका पानी पिया जाए, क्या इस पानी के चमत्कार होते हैं, घर में छिड़कने के फ़ायदे, घर में रखने के फ़ायदे, इसके नियम और सावधानी के बारे में इस वीडियो में बताया जाएगा। विदेश्वर संहिता में बारहवें अध्याय के अठारहवें श्लोक में बताया गया है, जो जल शिवलिंग पे चढ़ाया जाता है उसे थोड़ा थोड़ा करके तीन बार पीना चाहिए। उसमें स्पष्ट लिखा है कि इसे पीने से शरीर की कायाकल्प, वाचिक सब बदल जाती है। ऐसी कोई समस्या नहीं है जो शिवलिंग पे चढ़ा हुआ जल न कर सके। स्वयं काल को भी शिवलिंग पे चढ़ा हुआ जल रोक सकता है। शिवलिंग में चढ़ा जल किसी के विनाश को भी रोक सकता है, किसी के जीवन को भी बदल सकता है। विज्ञान में भी जल को उत्तम तत्व कहा जाता है। भगवान शिव को हम अपने कष्ट निवारण हेतु शिवलिंग पर जल चढ़ाते हैं, लेकिन उस प्रसाद को लेना ही भूल जाते हैं। हम सब भोलेनाथ को, को जल चढ़ाते हैं बहुत मनोकामना बोलकर, बहुत मनोरथ बोलकर कि हमारी मनोकामना को पूर्ण करें, पर जल चढ़ाने से हमारी मनोकामना पूर्ण नहीं होती है, क्योंकि हम उस प्रसाद को लेना ही भूल जाते हैं जिसको हम भगवान शिवलिंग पर अभी अभी चढ़ाकर आए हैं। उस जल को हम ग्रहण करना ही भूल जाते हैं। वह प्रसाद भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद होता है। भोलेनाथ के शिवलिंग पर चढ़ा हुआ जल कैसे पिएँ और इसके क्या क्या फ़ायदे हैं। तो हमारे जीवन में क्या क्या घटित होता है, इसके क्या क्या फ़ायदे हैं, क्या क्या नियम हैं। जिस दिन से हम शिवलिंग पे चढ़ा हुआ जल पीते हैं, उस दिन से हमारे जीवन में क्या क्या बदलाव होते हैं। जल पीने का प्रयोग। शिवलिंग पे चढ़े हुए जल को पीने से लंबे समय तक बुखार नहीं आता है। मौसम चेंज होने की वजह से भी कई लोग बीमार पड़ते हैं। कईयों को जुकाम, खांसी इत्यादि बीमारियाँ होने लग जाती हैं मौसम के चेंजेस से। इसका रामबाण इलाज है शिवलिंग पे चढ़ा हुआ जल। अगर आप इसको प्रतिदिन पिएँगे तो आप हमेशा आरोग्य रहेंगे। अगर आप प्रतिदिन शिवलिंग पे जल नहीं चढ़ा सकते तो जिस भी दिन आप शिवलिंग पर जल चढ़ाएँ तो उस जल को, उस जल को अपने घर ले आएँ और एक बोतल में रख दें और प्रतिदिन इस जल का सेवन करें। इस जल से आप आरोग्य रहेंगे। अगर आपकी आँखों में नज़र की प्रॉब्लम है तो आप इससे रोज़ मुँह धोइए तो आपकी आँखें भी सही हो जाती हैं। इससे आपकी आँखों की दृष्टि भी तेज हो जाएगी, सही हो जाएगी। शिवलिंग पे चढ़ा हुआ जल पीने से भाग्य बलवान होता है। अगर आपका भाग्य, दुर्भाग्य आपका पीछा नहीं छोड़ रहा है तो आप शिवलिंग पर चढ़ा हुआ जल पीजिए और आपका दुर्भाग्य आपसे कोसों दूर भागेगा। अगर आपको ग्रह दोष बाधा सता रही है और आपको समझ में नहीं आ रहा है और आपकी आध्यात्मिक उन्नति रुक चुकी है और यह सफलता की ओर आगे जैसे ही बढ़ने के लिए होते हैं, कोई ना कोई परेशानी आपको घेर लेती है। ये सब कुछ नौ ग्रहों के कारण होता है या पूर्व कर्मों के के फल होते हैं, जिससे बचने के लिए आप शिवलिंग पे चढ़े हुए जल को नित्य पीजिए। आपकी कैसी भी ग्रह नक्षत्र की पीड़ा आपको सता रही है, बस शिवलिंग का जल पीजिए। शिवलिंग का जल पीने से पुनः कायाकल्प हो जाता है। जैसे कि आपके शरीर में ताकत नहीं बनती, आपको थकान जल्दी लग जाती है, तो शिवलिंग पे चढ़े हुए जल को नित्य पीना प्रारंभ कीजिए, तब देखिए अपने जीवन में बदलाव। अगर आपके द्वारा किसी का भी बुरा हो गया है या आपसे पाप हो गया है और आप उससे छुटकारा पाना चाहते हैं तो नित्य शिवलिंग पर जल चढ़ाएँ और उस जल को आप चरणामृत के आधार पर ग्रहण कीजिए। अगर आपसे कभी गैप हो जाता है तो आप उस शिवलिंग के जल को घर में लाके उसे पी सकते हैं नित्य। अगर आप किसी मंत्र को सिद्ध करना चाहते हैं और भगवान से बातचीत करना चाहते हैं तो तो नित्य शिवलिंग पे चढ़े हुए जल को पीने से और ओम नमः शिवाय की रोज़ एक माला जपने से सिद्ध हो जाती है और आपका बुरे से बुरे और अच्छे से अच्छे कार्य का पहले से ही पता होने लग जाता है। दूसरा नियम, शिवलिंग के जल को घर में छिड़कने से क्या होता है? अगर आप भी शिवलिंग पे चढ़े हुए जल को रोज़ अपने घर पर छिड़कते हैं तो।
तो घर से गरीबी, दरिद्रता, दुख हमेशा के लिए दूर चले जाते हैं। बड़े लंबे समय से गरीबी से परेशान है, दरिद्रता आपको छोड़ ही नहीं रही है। इन सब का नाश शिवलिंग पे चढ़े हुए जल से हो जाता है। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में लक्ष्मी जी का स्थायी निवास हो तो तो नित्य पूजा करने के बाद अपने घर पे शिवलिंग का चढ़ा हुआ जल अवश्य छिड़कें और धूप का धुआँ भी ज़रूर चलाएँ। इससे आपके घर में माता लक्ष्मी का स्थायी निवास रहेगा और अन्नपूर्णा से आपका भंडार भरा, हमेशा भरा रहेगा। शिवलिंग का पानी प्रतिदिन घर में छिड़कने से जो घर है वो तीर्थ जैसा हो जाता है और घर के व्यक्तियों का आचार व्यवहार बहुत ही सुंदर हो जाता है और लोगों की तुलना में हज़ार गुना ज़्यादा वृद्धि होती है और घर में एकता बनी रहती है। किसी भी प्रकार की लड़ाई झगड़ा आपके घर में कभी नहीं होगा। आपके घर का वातावरण पवित्र रहेगा और जिसके घर में शिवलिंग का पानी छिड़का जाता है, वो घर तीर्थ जैसा हो जाता है। उस घर में स्वयं लक्ष्मी नारायण वास करते हैं। सभी तीर्थ और देवी देवता इस घर में वास करने के लिए आ जाते हैं और इस घर में हमेशा सुख संपत्ति बनी रहती है। दुख समाप्त हो जाता है और शिवलिंग पे चढ़े हुए जल को छिड़कने से राहु दोष भी नहीं लगते हैं। अगर आपको लगता है हमारे घर पर धन नहीं रुकता है और आपको लगता है कि हमारे घर पर नज़र दोष, शनि दोष, काल सर्प योग दोष, पितृ दोष, तो इन सबसे बचने के लिए सिर्फ आप एक उपाय करिए, शिवलिंग का जल प्रतिदिन अपने घर पर छिड़किए। इससे आपके घर के सारे वास्तु दोष अपने आप समाप्त होने लग जाएंगे। दोस्तों, आपके घर में जब काल का वास होता है तभी ये सब दोष उत्पन्न होने लग जाते हैं और जो भक्त है महाकाल का तो उसका काल कुछ नहीं बिगाड़ सकता। जो शिवलिंग का जल प्रतिदिन अपने घर में छिड़कता हो उस घर में काल भी जाने से थर थर कांपता है। साक्षात उस घर की रक्षा शिव के गण करते हैं। आपके जीवन की डोर शिव के हाथों में आ जाती है। बस आप धन कमाएं और और मन पूजा भक्ति में लगाएं, क्योंकि आपकी रक्षा स्वयं महादेव कर रहे हैं तो आपका बाल भी बांका नहीं हो सकता है। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं और चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें।